नमस्कार स्वागत आप सभी का आप देख रहे हैं हमारा खास कारिकर्म लोकतंत्र आपके साथ मैं हूं घंशेया मुपात्याए सुप्रीम कोट ने केंडर और राजी सरकारों से पुलिस थानों में लगाए गई CCTV कैमरों को लेकर देरी पर सवाल पूछा है साथी CCTV पर कब कितनी रकम खर्च की गई इसका ब्यारा भी तलब किया है अमारिकर स्क्यूरी की रिपोर्ट की आधार पर कोट ने ये आदेश जारी किया है रिपोर्ट की मताविक पिछले डेड़ साल में हर्याणा और तिलंगारा ने इस पर एक भी पैसा खर्च नहीं किया कोट ने हर्याना और तिलंगारा सरकार से इसका बजट टैकर पिछले आदिश पर अमल कर चार महिने में स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करने का आदिश दिया है पोलिस थाना एक ऐसी जगह होती है जहां पर लोग नयाय के लिए जाते हैं अपनी शिकाय दर्ज कराने के लिए जाते हैं लेकिन यहां पर अकसर उन्हें बेवजब प्रतारना का सामना करना पड़ता है जाच एजिंसी से जुड़ी इस हकीकत पर अदालत ने कई बार संग्यान भी लिया और कस्टरी या पूस्ताच के दौरान यातना टॉर्चर या परिशानियों की दौर को कम करने के लिए दिशा निर्देश भी जारी किये 2015 के डी के बसू केस पर जारी निर्देश आज भी मील का पत्थर बने हुए है इस केस में किसी भी गिरफतारी के लिए अधिकारियों को हिरासत में लेने के दिशा निर्देशों को दिया गया लेकिन इन दिशा निर्देशों का लगातार उलंगन हो रहा है कस्टोडियल डेथ और हिरासत में प्रतारना के मामले लगातार सामने आ रहे हैं इसी के मद्दे नजर पुलिस थाने और केंद्रे जांच एजिंसी के दफ्तर में सीसी टीवी लगाने के निर्थेश दिये गए क्यों सरकार सीसी टीवी लगाने पर कोता ही कर रही है क्या फंड की कमी है या पिर इच्छा शक्ति की कमी है जांच एजिंसी क्या अपनी जिम्यदारियों को निभाने से कत्रा रही है अगर हाँ तो फिर क्यों और भी कई सवाल है जिनका जवाब आज लोगतंतर में हम ढूड़ने की कोशिश करेंगे लेकिन इससे मुतालिक पहले एक रिपूर्ट आपको दिखाते हैं प्रवर्तन निदिशाले, NCB और NIE जैसी केंद्रिय जांच एजन्सीज में CCTV लगाने के मामले में सुप्रेम कोट ने केंद्रिय सरकार को फटकार डगाई है सुप्रेम कोट ने कहा है कि हमें ऐसा लग रहा है कि सरकार अपने पैर पीछे खिच रही है अदालत ने कहा है कि ये नागरिकों के मौलिक अधिकारों से संबन्दित है और अदालत नागरिकों के मौलिक अधिकारों को लेकर चिंतित है वह शीश नियाले ने थानों में CCTV लगाने को लेकर बिहार और मध्यप्रदेश सरकार को भी पटकार लगाई है अदालत ने कहा है कि आपको अदालत की आदेश का सम्मान नहीं है उजितम न्याले ने केंद्र को निर्देश दिया कि केंद्र तीन सब्ता के भीतर कोर्ट को सूजित करे कि केंद्री एजन्सीज के लिए कितना फंड आवंडित किया गया है और CCTV कब लगाए जाएंगे और केंद्र शासित प्रदेश सरकारों को ये सुरिश्चित करना चाहिए कि उनके अधीन कारे करने वाले प्रतियेक पुलिस स्टेशन में CCTV कैमरे इस्थापित हों भी होना चाहिए CCTV कैमरे के डेटा 18 महिने की अवधी के लिए संरक्षित रहें CCTV के रखरखाव और रिकॉर्डिंग के जिम्मिदारी संबध्य थाने के सेचों की होगी कोट ने ये भी कहा कि राजियो केंदर शास्त प्रतियेक जिले में मानव अधिकार नियाले स्थापित किये जाने चाहिए आयोग और नियाले इसके बाद अपने सुरक्षित रखने के लिए घटना के संबंध में तुरंत सिसी डिवी कैमरा फोटेज को तलब कर सकता है जो कि इसके बाद की गई शिकायत को आगे बढ़ाने के लिए एक जाच एजनसी को पलब्ध कराया जा सकता है जाहिरे कि जिस तरह से ठानों में आरोपियों के साथ मानव दिकार हननन के बामले सामने आते हैं उस पर लगाम लगाने की बजाए केंद्र का कोता हाई वाला रवया चिंतागा विशे है बिरो रिपोर्ट एपिन न्यूस तो इस देरी की वज़े आज ढूडने की कोशिश करेंगे आखिरी किस तरह की हिला हवाली है कि सरकार वाकई इस तरव संजीदा नहीं है मेरे साथ कुछ खास मेमान जूट रहे हैं परिचे मैं आपका करा दूँ मेरे साथ जूट रहे हैं एके जेन पूर पुलिस महानितिशक है राजी शर्मा मेरे साथ जूट रहे हैं वरिश अधिवक्ता सुप्रीम कोट अभी शेक अत्रे मेरे साथ जूट रहे हैं वरिश अधिवक्ता सुप्रीम कोड मंजुला गुपता मेरे साथ जूट रही हैं अधिवक्ता सुप्रीम कोड आप सभी का बहुत स्वागत शुरुआत अत्रे साथ आप इसे करूँगा सर डिटेल में बता ही ज़रा पहले कि कोर्ट ने क्या कुछ कहा है सरकार को इस सम्मंद में देखे कोर्ट ने इस मामले अभी दिसंबर को एक जज्जमेंट पास किया रही है उसमें डिरेक्शन दी थी बहुत साथी कि आप सब जगे सारे कुलिस जिसमें सिंट्रल गवर्मेंट इसमें इंवेस्टिकेटिटिटिंग अगैंसी थे थे चाहिए हो डिया रही हो या नाइए है हाँ सब में एक्षिट और एंट्र पॉइंट पे हर एक रूम में ट्वालेट्स तोगेरा के बिभार भी उनकी ओडियो वीडियो रिकॉर्डिंग की जाएगी और सारी स्टेट्स को डिरेक्शन है यह जो वीडियो रिकॉर्डिंग हो यह प्रिसर्ड की जाएगी अगर कोई वाइलेशन काती है कोई आदमी कंपलेंट करता है कि मेरे साथ पुलिस ने अट्विस्टिटी स्टी मार्केटी की या कोई तस्टोडियल देसका केस आता है तो लोगों को रैट्स होंगे कि वो वही मार्इज कमिशन में अपरोच कर सके और बड़े-बड़े पोस्टेर्स लगाएगे कि यह पताने के लिए लोगों को इनके रैट्स पर अवेर कराने के लिए वहाँ पर पर कंपलेंट कर सकते है और जैसे ही कोई सब्सक्राइब तो इन इमन राइट सेमिंशन, गेमन राइट कोट, वो अपर सकती हैं, वो सारी सीटी भीपाइज वोर्ट कॉट्स अभी कोट ने डिरेक्शिंस में में यह कहा है, अभी मैठ्र पंडिंग है कि अन्हें कि इतना प्रज्ट सेही हैं, अपने हरे कोजट बना कि सारी स्टेट्स किया कुछ नहीं कि वारा इतना बजट आएगा इतने कर्कास लगाने है तो कोड सटिस्वाइए नहीं थी बहुत सारी स्टेट्स थे कुछ लिए स्टेट्स थे तीन-तीन साल का ताइम आग तो कोड ने कि सब्सक्राइब करें किया तिक है राजेश जी असल में कोड को ऐसा क्यों लगा कि सरकार इस पूरे मामले में अपने पैर खीच रही है कोड के इस अहसास को लेके आप क्या कहेंगे कोड को ऐसा महसूस क्यों हुआ गर्शाम जी इससे पहले कि इस बारे में बात करें कि कोड ने ऐसा क्यों सूचा कि सरकार पैर पीछे खीच रही है हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि इस दिरुएत ही क्यों पड़ी CCTV टैमरा जो इंस्टॉलेशन का काम है वो क्यों शुरू करना पड़ा है और सरकार के पास बजट नहीं है जा कंस्पेंट है अभी जो हालात है देश के उसको देखते हुए क्या CCTV फूटेज के अंदर इन्वेस्ट करना क्यों जरूरी है इसके पीछे हमें जाने के लिए पहले कारण ये देखना होगा कि पुलिस रिफॉर्म्स की जरूरत है देश को पुलिस रिफॉर्म्स जरूरी है जब से देश आजाद हुआ है उससे की पुलिस का रोल क्या रहा है अंग्रेजों की जमाने में पुलिस का रोल फिर्फ सख्राउन को दबाने के लिए इस्तिमाल क्या जा जा था और आज वही काम पूलिस के दुपारा ज़ा रहा है जो भी सरकार में पॉलिटिकल पार्टी आती है वही यह काम करती है पुछले सट्तर साल से हम पूलिस रिफॉर्म्स की बारे में बात कर रहे हैं लेकिन पुलिस रिफॉर्म्स क्यों नहीं होते हैं हमारे देश का जो हिमिन राइट्स का जो एक रिकॉर्ड है हमें इसके बारे में भी बात करनी पड़ीगी आप देखिए अभी लोकडाउन के समय में क्या हुआ जो लोग शड़क पर निकल गए अपनी रोजी रोटी के लिए या अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए, खाने पीने का सामान लेने के लिए, पोलिस ने क्या पिबरदस करी किकी सुमक्त मार रहे लेकिन कहीं भी कि भी वाज नहीं लोगों और सक्टरी के संदर मारे है हुई ने बार-बार human rights कमिशन लिसके ओपर comment करता है international human rights commission की जो bodies है वो comment करती है फिर हमारे देश को बुरे लगता है जो सक्का में बैठे फॉर politicians को बुरा लगता है न्दरोनी हालात है हमारे देश के अंदरोनी जो जो भी situation है उसके बारे में बाहर की नोग क्यों बात करें क्यों नहीं बात करेंगे जब अगर पाकिस्तान में सी भी तरह के हिमिन राइट्स वाइलेशन होती है हम सेलेक्टिव भी बात करते हैं कि हिंदुओं के ओपर या सिख्छों के ओपर वहाँ पे जुल्म डाये जा रहे हैं तो हमारे देश के अंदर जब आम ज क्यों है लेकिन फिर मेरा वही सवाल मंजुला जी आपसे आखिर कोड को ऐसा क्यों लगा कि सरकार इस मसले पे अपने पाउं पीछे खीच रही है और सरकार उतनी चुक नहीं है जितना कि उसे होना चाहिए इस बात का जवाब मैं कि इसकी जरूरत है इसमें कोई भी संशय नहीं है क्योंकि मैं खुद एक एड़ोकेट हूं और यह 2014 में एक अंबिका दास करके एड़ोकेट होती थी जो अब दुर्भाग्य से हमारे बीच में नहीं है उन्होंने एक एफ आयर कराया था ही वो किसी को सर्विस करने के लिए गई थी stay order और वहां पर वो किसी अच्छे बड़े आदमी के उपर apply करना था तो उसने अपने आदमियों से और पुलिस से मिलके उनको उनके साथ काफी दुर्वेवार किया था और उसके बाद उनकी F.I.R. लिखने से भी मना कर दिया था तो उन्होंने Supreme Court में याची का दा पर उनके साथ कोई दुर्वेवार हुआ है तो वोट ने भी ए मैसूस किया कि इस तरह कि और बहुत से केसे कोट के सामने आए थे जिसमें था कि उनके साथ दुर्वेवार होता है कोई भी उसका सबूत नहीं होता है तो कोट ने कहा कि नहीं कम से कम CCTV है CCTV cameras है कोई उसका footage है कि आप कम से कम human rights के वाइलेशन जो उनका human rights जो है आपको सबको पता है कि हम सबको की fundamental right है हमारा उसके violation को रोकने के लिए ही यह सब जरूरी है यह mechanism जो आ रहा है यह है system को एकदम सीधा रखने के लिए कि भाई transparency है जो भी हो रहा है पुलिस station में जो लोग वहां पर जा र पूलिस करते हैं यह सब record हो जाए एंड उसके बाद आप infect court ने तो यह भी कहा था कि आप एक committee बना लीजे जिसके लिए custodial torture चेक human rights abuses को चेक हो जाए वीजियोग्राफी हो जाए वो सब करने के लिए उन्होंने कहा था जैसा कि आपने मुझे पूछा कि क्यों जरुरत लग हैं उसमें percentage बहुत कम हैं बहुत ज्यादा बहुत ही कम जगह पर यह efforts लिए गए हो जैसे अभी बताया आपके रिपोर्ट में था कि हर्याना में और हर्याना जैसी जगह पर तो अभी तक उन्होंने शुरू भी नहीं किया है तो दैट शोस कोट को कि भई जो कोट का एक order है उसकी अभेलना हो रहे है केंदर के द्वारा और राजियों के द्वारा भी इसलिए कोट ने आज एक strong decision लिया है एक अच्छे से स्टेट को सेंटर को भी बोला है और केंदर को और राजियों को भी बोला है कि भे आप बताईए तो कि आप क्या कर रहे हैं इस बारे में जव पहिनके राजे शर्मा जी ने जो कहा उसे सपोर्ट करता है सर यह आकड़ा असर में कहता है कि भारत में साल 2010 से 2015 की बीच पुलिस हिरासत में लगबग 600 लोगों की मौत हुई और 114 पन्ने की इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि इस दोरान हिरासत में किसी भी कैदी की मौ लिए लगना आज की आवशक्ता है वह पहले लग जाना चाहिए कोई फंड नहीं है इच्छा शक्ती की कमी है अगर कुछ ऐसे स्थानों पिटी लगेंगे जहांपर की एंट्रेंस है जहांपर की और पुलिस स्टेशन और ऑफिस है सहो का कारियाले है जहांपर की मीटिंग रूम है जहांपर की जो एप्लिकेट साते हैं वो पहते हैं जो का कस्टडी रूम है सब में इसी टीव की लगना चाहिए बहुत से पानों में राये गए है यूपी ने बहुत फैन फेर के साथ इसको लॉंच गया था अब इसको पूरा नहीं हो पा रहा है इस प्याकित्प अगर कोई गलत व्यवार कर रहा है तो वो डिटेक्ट होगा फॉर अगर उसकी रिपोर्ट पी लिखी जा रही है उसके साथ किसी प्रकार का दुर्यवार हो रहा है कोई महिला को प्थी शिकायत लेके नहीं है उसकी पूरी रिकॉर्डिंग यह भी डिरेक्शन है इसकी मूल जड़ में चाहिना था हूंगा अगी हम अठारा सो इंट्रेक्ट के कवर्ड कोई करें सुब्रीम कोड की पांच इसकी एडिट बाइट वाई इस जेस्टिस अपिंडिया इसमें बिलकुल पुलिस रिफॉर्म के लिए सबस्ट आदेश के लिए कि उसको लागू किया अगर वो हम लागू करते हैं जिस प्रकार से पुलीस को इंडिपेंडियों पर इन तक आवशक्ता ही नहीं होगी पर यह है कि अपने ही और को इस नहीं करा पा रही है तो यह कमी है जो होनी चाहिए हम लोग हमिशा से प्रकार करते रहे हैं यह तिस कोलोनियल पुलिस नहीं है यह जो है इसमें लोगों की एस्परेंड लोगों की जो पावनाए हैं उनका ध्यान पढ़के पुलिसिंग होनी चाहिए तो आप कहरें सीसी टीवी का लगना बेहत ज़रूरी है अभिशेक आतरे भी है। असल में आपके सरकार CCTV लगाने को लेके गंभीर क्यों नहीं है, वो संजीत की क्यों नहीं दिखाई देती है पहले से आधेश दिया गया कहीं पर भी शुरुवात ही नहीं हुई, कहीं सिर्फ पत्राचार तक बात सिमीत है सर वो सिंसिएटी वो क्यों नहीं दिखाई दीती वो सेंस्टिविटी देखिए गंश्याम जी human rights violation ऐसा मुद्धा है जो पूरे दुनिया भर में सब की नोट में इसके लिए आज से नहीं शुदू से ही लगातार एफर्स किया जब नाइंटीन फॉर्टी एट में ने पहली बार रिजोलुशन पास किया था एंटीन देखिए नाइंटीन फॉर्टी में जब हमने अपना कॉस्टिशन एड़्प किया तो आर्टिकल 21 उसमें तर्ट किया गे था जो राइट तो लाइट फॉर्टी को फंडमेंटर राइट इस पे 2009 में हमने 161 CRPC अमेंटमेंट आज था प्रटिकल 2161 CRPC में यह पुविजन आया कि वो स्टेमें रिकार्ट किया है कि इसके प्रट इसके अपनेसे से अपनेसे के तवरान उसकी ऑडियो और विडियो था 2018 में D.K.Bassu का जज्जमेंट आया जहां यह बोला कि Human Rights Commission हर एक स्केट में हुआ मैंड़ेट ही हैं 2018 में शफी कोहमत का केस आया जिसमें फिर से वीटोग्रेफिटे जोड़ दिया गया उसके लिए डिरेक्शन की शुक्राइब हमारे आज सब लॉस का नहीं है लॉस तो बहुत है सवाल है उनके इंप्लिमेंटेशन का इंप्लिमेंटेशन अज तक नहीं हों पा रहे थी अब चस्टिस नरीमान सब लेके बैठे हैं इस पैटोग्रेंट और उन्होंने इस पैटोग्रेंस एक के बाद एक शुकरनी शुरू की और वो सबसे क्वाइं समाग रहे हैं अगर कंप्लाइशन नहीं होती है तो वो स्टेटीज को बढ़ाएंगे और वो करना है वो करेंगे तो यह जरूरत हमेशा से रही है है हिमन की वाइलेशन तो होता रहा है कही से अरे कुस्टोड जैसे आपने भी रिफेंस भी आए कि उन्हें जो आप रिपोर्ट आपने प अंबिका दास मेरी एक अच्छी वाइब रहा है उसके मैटर का मुझे भी पर रहे हैं पुलिस एफाया लिखने में बहुत पताई बढ़ती हैं गल्दी से एफाया एफाया लिखना बहुत बढ़ा काम है जब कि लली तो कुमारी इसमेशने बोला अतरजी मेरा सवाल असल म कई जगे आप रिप्रेजेंट करते नहीं इस तरह की मसलों में सर मैं इसलिए जाना चाहरता सरकार की गंभीरता क्यों दिखाई नहीं देती देखिए अब यह बात पर को सरकार का आदमी पता सकते है क्यों गंभीर नहीं दिखाती है हम लोग तो एनलिसिस कर तकें क्योंकि सरकार को अपनी सरकार के लाहीं ना कहीं फोर्स का यूज़ करना होता है उसके फोर्स के यूज़ को पॉब्लिक में आने पाए इसलिए सरकार चाहित को दाई देखा ठीक है राजेश जी को जोड़ना चाह रहा है फिर मैं ब्रेक पर जा रहा हूं सर बोलिए गनशा जी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ए है कि हमें जब सरकार की बात करते हैं तो सरकार में कौन होते हैं पॉलिटिकल पार्टीज आज अगर हमारे संसद का रिकॉर्ड देख लें तो उसमें पैंतालिस प्रतिशक्त वो संसद है जिनका खुद का जो बैक्राउंड है वो क्रिमिनल बैक्राउंड है फॉर्टिफव परसेंट इस बिक नंबर हमारी संसद में बैठे हुए लोग को पूरा इंडिकेंड हैंड मिले और वो एक इंपार्शल जेंसी के तौर पर काम करें तो हमारे संसद जो है वो खुद नहीं चाहते हैं अगर हमारे संसद चाहते हैं तो अभी तक यह पोलिस र रिफॉर्म आ चुके होते हैं अब जब इनके अपने इंट्रेस्ट होते हैं तो वेजे थफ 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 आगे उस तुरंट कोई भी लोग को पास नदिया जाता है बिल्कुल बिल्कुल किसान अंदोलन चल रहे हैं किसान को अगर कोई बेनेफिट नहीं चाहिए तो सांपद बनाने के लिए यह फानूर लाए रहे हैं मैं उसके जोड़ रहा हूँ क्योंकि तांसत जो है जब तक मारे संपद क्लियर नहीं होगी तो अपना ही तो सरुपारी जहां दिखाई देता है वहां पने इस तरह की हीला हवाली होती है मैं यह पॉलिटिकल विल कितनी जरूरी ह इस तरह के मामलों में और इस तरह के मामलों में और सीसी टीवी लगाई जाने को लेकर खास तोर पे दिखिए पॉलिटिकल विल का जहां तक सवाल है कोई भी अगर रिफॉर्म बनेगा तो वो गवर्मेंट से बनाएंगे तो उसमें उनका जो हमारे कि इसके बारे में हम इतनी आवाज उठानी चाहिए कि उन लोगों को भी लगे कि हाँ ये प्रॉब्लम है आपके जैसे कि अभी कहा गया कि हाँ इतना परसेंटेज है क्रिमिनल उसका हम लोग सभी जानते हैं उसके बारे में लेकिन कहीं ना कहीं मैं महसूस करती हूँ कि हम हम लोग भी उसके लिए responsible है कि हम ही लोग उनको वोट करके वहां पहुंचाते हैं तो हम लोग जब अपने आप में strong होंगे तब भी हम अगर इसका आवाज उठाते हैं जब हमें अपने human rights को पता है कि हमें उसका violation नहीं होने देना है हमें करना है अगर हम भी अपनी कि सरक्षा सब कुछ निर्भर करती है इसके उपर कि अगर उनके साथ को इनसाफ ही नहीं होगा तो कहां से हमारा देश आगे बढ़ेगा देश आगे बढ़ने के लिए बहुत जरूरी है कि हमें इस सब रिफॉर्म अपनाने ही पड़ेंगे जी ठीक है एक जैन भी हमारे सा इंटरनेट ही नहीं है तो वहां पर CCTV लगाने का क्या मतलब है सर अब कुछी द्याद के थाने कुछी होंगे बहुती इंटीर एरियास में नक्सल प्रभाविज चेत्र में जहां पर कियाती तह सकते हैं कि बिजली नहीं है जी वर्ना सब जगे डीजी सेट पगरा लगाए हैं सब जगें कंप्यूटराइज सब एफ आइयार हो रहे हैं इंटरनेट फंक्शन कर रहा है कि तो इस अब यह सब है इस तो एक इच्छा शक्ती की बात है जब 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 इस दिर इच्छा शक्ती हो जाए कि हाँ यह जा चाहिए तो आवश्य हो जाएगा इसको तुम हम कि लोग बहुत पहले से डिमांड परते रहें कि यह इससे पॉप्रिक का मुरा मुराल इस्टिंग भी होगी तो लगेगा कि हां हमारे साथ प्रॉपर प्रॉपर किया जाएगा यह कि यह जाना बहुत ज़रूरी और वही है कि मजद तो अशर है मैं 37 यह सब्स मैंने की और म बदल गए को कोई नहीं बदलना चाहा रहा है कि हर पॉलिटकल पार्टी चाहती है कि पुलिस उसके कुछ कंटे में रहे एक सही काम जो है वो ना करें जो पार्टी जो कहे वो करते है जब ऐसा होगा तो सोभाविक से शिकायत पे आएंगी हम जहां तक रही पार्टी मुकर में कम सर्कार में ज्यादा दर्ज हुए और पॉलिटकल पार्टी इसी ओशिश में लगी हुए कि किस्रे साल ते मुकद में इस साल कम निप्लॉयमेंट बहुड़ा है, पॉपिशन पड़ रही है, क्रिमनालिटी बहुड़ रही है, मुकरमे कम कैसे जाएं हम इसे बात को हम लोग समझने की कुछी की करते हैं इस देश में आपकड़ों पे जाना ही नहीं चाहिए, पॉपिक का पर्सेप्शन है, पर्सेप्शन क्या है, क्या वो सही है कहते है कि हाँ साब पुलीस बहुत अच्छा, कानून वेवस्ता बहुत अच्छा है, वो मापदंज हो ते, महां पर एक खत्मा रहे, दिखा गया, इस साल हो क्यों लिखे गए, बराबर हो जायेगा, यह कता ही नहीं, अच्छा है कि जल्दी से जल्दी, पार्सेफ, इंडियन, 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 पार्सेइफ, समात कर दे, उपता बहतर, हमें, हमें इस वाद की ठीजा है कि का इस्ति तो पर गई गई इस सब्सक्राइब पर गई लगे वह हैं कि यह सब्सक्राइब कर देखे गई यह थी आप कुछ कहना चाहरे थी मैं ये बोल रही थी कि समें cctv का हमारे जितना हम नमटक देख रहे हैं कि अभी सुप्रीम पोर्ट ने बोला है कि cctv जो है कि सिभी गवर्मेंट एजनसी में जो की हमारा इंटररीवेशन करती है हमारा स्टेटमेंट रिकॉर्ड करती है और यहां जिसको पावर है हमें अरेस्ट करने की उस सब में CCTV लगना चाहिए, that includes CBI, NIA, enforcement, directorates, NCB वगएरा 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 और बहुत सारी एजेंसी हैं, मेरा ये कहना है कि अगर CCTV लगता है तो हम बहुत सारी चीजों को रोक सकते हैं, बहुत सारी जीजों को जल्दी साल्व कर सकते हैं, जहां तक FIR का सव बहुत ज्यादा मना करते हैं, और एक सिंपल सा एक्जामपल में दूंगी आपको कि अगर आपका मोबाइल चोरी हो गया है, वो बोलेंगे आप लिखवा दीजे कि मोबाइल कहीं गिर गया, गुम हो गया है, इसका कारण क्या है इसलिए कि उनको काम करना पड़ेगा, उनक लेकिन CCTV अगर हमारा लगता है, तो जैसे अभी हम लोग बात कर रहे हैं, कितने सारे हमको पता लग सकता है कि किस तरह से वो अपने जो ठाने में आते हैं, उनके साथ कैसे वेवार कर रहे हैं, कैसे F.I.R. लिखने से मना कर रहे हैं, और कितने सारे केसे हैं, जहां पर हम दे सुनवाई टालने की बात में पूछा गया कि ऐसा आप क्यों चाहते हैं तो सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि पत्र के जरीए इसलिए सुनवाई टालने की मांग की थी कि आदेश के प्रभावों पर गौर किया जा सके सर ध्यान सुनिएगा असल में किस सरे कि प्रभाव पर गौर करने की बात ही सर आपको समझा सकते मेरे विवर्स को देखिए अब ये तो बहुत समझने में चाहती थी कि हर जगे पर गौर के सीसे टीविक लगाना बहुत सारी ऐसी प्रति होगी है जो पब्लिक डॉमेन में ना है चाहती है उस तरह को एनलाइज करने के लिए उन्हें टाइक मंगा हो उनकी इंटेंशन रहे होगी लेकिन पोर्ट ने उसे रिजेक्ट करते हुए सीधे इस पूरे मामले को हम देखे गैशन जी यह मौलिक अधिकारों का हनन है क्या और अगर ऐसा है तो समविधान का अनूचेद 21 के तहट नागरिकों को मिलने वाले अधिकारों से किस तरह से संबद कर सकते हैं इस पूरे मामले को हम देखे गैशन जी यह मौलिक अधिकारों का हनन है आपको जस्टिस तो तब मिलेगा जब आप खाने में जाके अपनी कंप्लेंट को लॉज करा पाएं अगर आपकी कंप्लेंट ही लॉज नहीं होती है इत बीस आउट राइट ली आप ऑन दे त्रेश्वर्ट ऑफ दे जस् को और जबिद सब्सक्राइब करें seguisten चाहर नहीं कि ट्रेश्वर्ट के लिए होनी होता है उसको नहीं हुँ हम तो इसलिए जरूरी है कि कोई बीन थाना उसके अंदर CCTV camera लगे हो उसका supervision senior officers के control में हो और कभी भी जब भी गरीब आदमी कोई भी आम आदमी पिडित जब थाने में जाता है और वो अपनी complaint lodge कराने जाता है और उसकी complaint नहीं होती है lodge तो वो senior को अप्रोच कर पाए तो मानने सुप्रीम कोर्ट की जो इंटेंशन ने बार बार जो आप सवाल पूछ रहे हैं कि ऑड़ेबल सुप्रीम कोड ने डिरेक्शन दी है तो यह कंप्लाइक क्यों नहीं हो उसका रीजन सबसे बड़ा रीजन है मैं बड़ा ब्लेंटली बोलने वा है उसको कभी भी गरीब आद्मी को मिलने नहीं देगा और जो पार्फुल लोग है गरीब आद्मी जो अथाने में जाता है उसको मार की बगा दिया जाता है जिने ओवर और ऑल इंडिया की सुप्रिशन है आप इसको रोकने के लिए मानने सुप्रीम कोर्ट ने जो डिरेक है और मैं उमीद करता हूं कि स्कूर्ट जरूर्ट एक्जिक्यूट देगा और यह ऐसा ना को पिर कहीं किसी कौने में रखा रह जाए उमीद करूंगा कि कसी ने तरीके से विसल पूर्स को लॉयर्स को हम सब को मिलके ऑन्रेबल सुप्रिशन को बाट श्यताना जगाना जर लेकिन राजेश जी असल में अदालत दौरा दिये गए निर्देशों को लेके वो गंभीरता नजर क्यों नहीं आती कई सेट्स में तो इस तरह की रिपोर्ट आई है कि अभी तो उनने पत्र लिखने बिखने में अब पत्राचारी चल रहा है तो आएशे में लेक्षिंट के सब्सक्राइब क्या है और अधालत की सब्सक्राइब बार मौतником क्या क्को सब्सक्राइब ला रही कि यह पॉलिटिकल है पॉलिटिकल यह मोटिवेटीड हो और इसके लिए जैसे मैंने पहले कहा कि वोनरेबल सुपरिम को बार बार हमें क्योंकि इतना बडन है वोनरेबल कोट्स के ऊपर हाई पर सब इतना बडन है कि यह जो आदेश देने के बाद में इस तो रह जाते हैं और कहीं न कहीं है हम स तो यह लगातार उठाती जाएं बाते लगाता ग्रिल किया जाए तब जाके पूरी बात समझ में निकलती हुई आए गया मंजला जी आपको देती हूं कि जैसे यह एंफोर्स्मेंट डारेक्ट रेट्स है यह जहां पर हम किस तरह इस तरह के जहां पर हम लोग उसको बिठा कर जो भी अघिए है जो भी आदमी है उसका हम अगर स्टेट्मेंट रिकॉर्ड करते हैं अगर वह स्टेट्मेंट हम उसको अन्डर प्रेशर या किसी भी तरह से किसी के दव किसी तरह से दबाप डालके ले रहे हैं तो वो कहां पर उसका जस्टिस हुआ तो यह तो क्लियर कट fundamental rights की अभेलना है कि हमें fundamental rights को हम लोग consider ही नहीं कर रहे हैं कि यह fundamental right है कि वो अपना court के नहीं है जैसे कि हम लोग अभी बात कर रहे थे कि जो रूरल एडिया से वहां पर electricity नहीं है लोग इतने जादा जानकार नहीं है इंटरनेट के प्रतिया उनको इतना ज्यादा अभी knowledge नहीं है कि वो इसको operate भी कर सके तो हमें वो भी इसकी देखने पड़ेंगे infrastructures की कवायद है उस तरह के लिए भी they may take some time पर मेरा ये कहना है state को भी और central government को भी at least आप आगे तो बढ़े कुछ कदम तो बढ़ाईए बिल्कुल तो समय लगेगा लेकिन शुरूआत कहीं न कहीं से कर भी पड़ेंगे तो वो शुरूआत की जरूआता और उसी को लेके कोड भी काफी संजीदा नजर आ रही है कोड की तरफ से दिये गए सरकार को निर्देश और ये बताने की कोशिश की असल में कितने जरूरी हैं सीसी टीवी तमाम एजिंसीज में जहां इनकी बहुत जरूरत है सबी खास हमाला गातर हमारे साथ बने वे एक एजन साब भी हमारे साथ मौजुद है मैं तो आपको डिबेट के शुरू में ही कहा कि सबसे ज़्यादा जरूरी है जिस प्रकार से जुडिशियरी इंडिपेंटेंट है हमारे धेश आज आज आप जुडिशियरी को स्टेट के अंडर में कर दीचे हाइप को उसके नतीजे साफ देए तो पढ़ने लगे आप ज जुडिशियरी जुडिशियरी कर रहा है तो वहां पे आप कह रहा है किसा आप नयाय मिल रहा है यहां आप कह रहा है कि नयाय नहीं मिल रहा है यह तो हमको इस पे खुदी विचार करना पड़ेगा कि उसके टारण क्या है तारण बड़े इस पश्ट है कि कोई नहीं चाहत है भी नहीं चाहता है कि रिफॉर्म जसकों और यह यही रोना लगा रहेगा जब इन वोट में ही यह इच्छा शक्ती नहीं है कि अपने दिये हुए पांच जैज्जिस की प्रिमेंट करा सके तो इसी वज़े से यह लचर व्यवस्ता बनी हुई है यह जो एक है जिसमें आप N.IA B.I.T. C.B.I. बहुत सी ज़ियेंशी भी हैं बहुत से इरोन प्रिम जसमें कि बहुत से लोग जो है वो इनने कर्दॵ के बारे में उन Referrals के बारे में अनके बारे में वात्नी तखक व्याने जाते हैं यह बींजाना होगा कि उनकी नशर्ट नहीं जाता है यह इस वज़ सब्सक्राइब और तर्फानों में तो में यह जा है क्वे उस पर साफ डियार नहीं है उसका पालन होना चाहिए सेंट्र पालन करें इस्टेट दॉक्र की पालन को होना ही चाहिए हम देखिए इसके लिए बहुत सुपरी है तीन-चार बाते कहना चाहूं का जो मौड़निशे कि पुलिस के संसाधन पाया जाना चाहिए अभी कल पर सो जारी कि भड़ती की जाए इस से बड़ा इस पश्ट है कि इतनी रिख्टिया है इस से भी जादा रिक्तिया है तो भई इतनी रिक्तिया क्यों होने दे रहे हैं एक ठाने पे तो कैसे कोई इंवस्टिकेशन कर रहा है एक एक इस इंवस्टिकेशन कर रहा है उसमें कॉलिटी वर्क एस तो यह तो हमें समझेशन किया जाना चाहिए तो हमेशा इसी पर रहा है तो हम देखे यह तो आपको जैसे यह तो आपको जैसे यह तो आपको दस मिनट के अंदर के पहुंचे बहुंचे बहुत दोग इसको अप्रिशेट करें लेकिन एक जैन साब कई फैसलिटी जिनका जिक्र आप कर रहे हैं डायल हंडड़ पर तो उसमें भी शिकायत आती थी कि डायल करते रही है कोई उठाता ही नहीं है 1090 एक फैसलिटी यूपी सरकार ने शुरू की थी पहले वाली यूपी सरकार ने तो वहां पर भी किसी तरह का कोई रिस्पॉंड नहीं था तो और अगर सीसी टीवी लग भी जाते हैं सर उसका फुटेज बैकिंग उसके लेके जो दूसरे इंतजाम है नाइट विजन का क्या होगा ओडियो विडियो रिकॉर्डिंग क्या होगी सर इसको लेके भी क्या हम तयार हैं? यह सब के हित में हैं किसको किया जाए रिकॉर्डिंग या आज कम पीछे आपकी सब बहुत चीव हो गई हैं तो बहुत जगए जगे मार्केट्स पी लगे हुए हैं वजए से बहुत सी चेन स्क्राइम्स होते हैं तो यह तो आवशक्त हैं आज इस लेकिन सर सिस्टम को मेंटेनेंस के लिए भी मेंटेनेंस के लिए भी ग्रांट देनी हो तो तो वेकार हो जाएगा हम ठीक है तो हर पहलू पे असल पे ध्यान देनी की ज़रूरत है राजे शर्मा जी असल में सरकार का बार बार चेताना बार बार जगाना सरकार को की सीसी टीवी क्यों नहीं लगाए और सरकार के तरफ से कोई खास तवज्जो ना देना गंभीटा ना दिखाना क्या इस मसल है कि इस तरकार के खिलाफ तो आवमानना का कोई कीस पनाया जाए लेकिन यह आप्शन हमेशा अविलेबल है और को जो भी करने की जुरूरत है मुझे उमीद है और आज ऐसी आशा है कि वो जरूर करेंगी और को के पास में पूरी ताकत है और यह सिटिजन के लिए खास तोर से इसमें लिखा गया है सुप्रिम पोर्ट त्वारा कि यह सिटिजन के लिए हम जो है इसको चुप नहीं रह सकते जब कि उनके जो अख्यां है उनके इसका वैलेश्ट हो रहा है तो पूर्ट को जो है यह एक्टिमने काम सब्सक्राइब है इसका ओर्डरी में इसको का कि क इसका ओर्डरी एक्टिविजम दिखाने के जरूरत है इस इसको जुडिशल एक्टिविजम जो है और ज़रूरी है कि सिटिजन के फंडमेंटल राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए ओर्डरी को दिखा रही है जो कि साफी समय से बहुत तीशे पड़े हुए ते कहीं हम कि अगर हम बात करें तो आप देखिए एक जर्ट साफ को अपने ओर्डर शीट में लिखना पड़ा कि एक पॉलिटिकल पार्फुल एक एक अक्कुज है और उसकी तरफ से जर्ट साफ को दंखी मिल रही है और ये तंखी साफ में ये भी मिली कि उनके खिलाब कोई ने कोई कि पुलिस को मिस्यूज कर के कीज बनवा जिया जाएगा और ये बहुत ही हाइलाइटिज मैटर है अभी इस पिछले हस्ते की बात है कि और जजज साब ने अपनी और शीट के अंपर इसको लिखा तो आप सोचिए कि जिस देश के अंदर जजिज को पुलिस ते खत्रा है तो आम आदमी के लिए वो खाने में जाते हुए किसना डरता होगा बिद्कुल जरूरत है कैमरा लगाने की कोई भी आम शेहरी आम आदमी खाने में जाते हुए दरे ना ठीक है बहुत एहम पॉइंट आपने रेस कि असना इसमें एक एजन साब का एक रियाक्शन बनता है एक एजन साब जो शर्मा जी ने कहा है इसमें तो आप बताएए गाई उसी के साथ एक आकला जोड़ दूसर राश्य मानवादिकार आयोग में आये हिरासत में मौत की जो आकले हो काफी डराते हैं असल में आयोग के मुताबिक उनके यहां और सतन हर रोज 4-5 शिकायत पु जो शर्मा जी ने कहा कि जज्जिस को भी पुलिस से डर लग रहा है और दूसरा मानवादिकार के आयोग सर पुलिसिंग में आकर इस तरह की दिक्कत है क्यों यह कोई एक अलग कोई केस होगा मैं उस पड़ी नहीं कर सकता क्योंकि मुझे जानकारी नहीं है पुलिस से नहीं है उनको धंकी मिली है किसी पुलिटिकली इंटेंशल आत्मी के मात्रम से कि पुलिस को वो दुरुब्योग करेंगे मैं नहीं समझता कि कोई ऐसे लोग भूंगे सिर्फ रहे कि वो किसी पॉलिटिशन के कहने पर किसी जज के खिलास कोई गयर कानूनी कारवाही करेंगे ऐसा नहीं करना चाहिए और जो करेगा वो सदा का भागी है उसको उसको जेल पिटाल देना चाहिए उसको वरखास कर द रहे कि तभी लॉए और मेंटेल होता कि असा नहीं है बहुत के खिलाफ बड़ी सवर्दस कारवाईयां की जाती है और दिन रात दबिशे पॉक्ति के लिए लेकिन एडवर्स स्थिती में काम करना या प्रेशर में काम करना इस बात की हाम ही तो नहीं भरता कि असल में आप को छूट दे दी जाएं अब जो मरजी करें आप टॉर्चर करें लोगों को सर ये इस बात के छूट भी तो नहीं है वो जो करते वो बिलकुल ठीका आपर ए लेकिन ये उस बात की छूब नहीं है। लग रहे हैं ये खुद हराब हैं दोनौ यहां पर ढूत की बैठे हुए है कर दो-डिसल किया कानून कश्ब्स इस प्रक कर और है। सब्सक्राइब कारवाईयां की जी दो प्रेट में इस्टे इस्टे ले आते हैं और साल और साल उसी क्या धार पर नौपिंगे देखिए यह ताजी को हाथ से बच्टी है यह इतना आसान नहीं है इंतर चीजों को हमें डोटालिटी में और देखें जहां तक रही बात की रख कर दिया जाए जाएगा यूबी में चौकियों पर जाते हैं इश्कायते थाने पर नहीं जाती है तो नहीं है कि देखिए कुरा पॉल सधार रहा हो आप आप थाने में जिस पॉर्शन में लगा है उसको आवाइड करिए आप ने जाईए कहीं पर आओ बैठा के आप इंट करिए और चाहे कंडिक्शन हो कोई बात नहीं है कि आपको इतना कोटा खिराय कि पिता कंडिक्शन होना चाहिए लेकिन कई बात सार डर दिखाना भी जरूरी है और शायद सीटीवी के जरीए ये डर ही दिखाने की कोशिश की जा रही है सार आप मेरे साथ रहेगे मंजुल जैसे सर ने अभी कहा कि बात ठीक है कि अगर हम आवाइड सीटीवी लगा भी देंगे तो जैसे अभी नोंने कहा कि पुलिस वाले अगर उसको अवाइड करना चाहेंगे तो कहीं और बैठके कर देंगे तो इस वाइज कोट ने भी बोला है कि उन्होंने कुछ पॉइंट बाرus suburbs जहां से आ जा रहे हैं जितने भी पॉइंट सुस्क्ते हैं वहां सब से चैनल में ब्ड़ियू से सबसे बोलना चाहती हो कि काम से कम आप आगे तो बढ़िये लगाने के लिए क्या होगा कल उसका कैसे दुरूपयजाब वो बात की बात है आप आगे बढ़िये कम से कम अंठ को भी यह ही आप से चाहएं कि आप बताईए तो कि आपके क्या स्टेप्स हैं आपके problems हो सकती हैं जैसे हम लोग अभी बात कर रहे थे कि infrastructure का problem हो सकता है लेकिन वो भी तो आपको court के सामने लाकर रखना पड़ेगा ना कि हाँ infrastructure का problem है हम यह इसको sort out कर रहे हैं कम से कम court को पता लगना चाहिए कि आप actively इसमें involved and you really want to solve the problem है आपके सिर्फ कहने भार सी नहीं होना चाहिए यह शुड़ शो कि आप इसमें इंट्रसीड है को बात को आगे बढ़ाते हैं और आतरे साब आपके पास आना चाहूंगा कि अगर इन बातों को जा रहे हैं सर क्या इसमें अभास लगा सकते देखिए अब शुरुआत होने लगी कोड कर रहे हैं कोड ने डिरेक्शन की हैं बेट कीजिक मैटर पेंडिंग है कोड मांगें गहुत तरकारों से तो ऐसा नहीं है कि कोड्स अगर करवाने प्टा हैं तो करेंगे नहीं अभी मिल जाएंगे मुझे पूरा बरोसा है वरना कोड के पास सविशेंट पावर से चीफ से को बता के उन्हें पनिश कंटी तो यह सारा काम अब हो जाएगा अगर सही हो जाएगा लेकिन उनका क्या सर जहां पे तो अभी शुरुआत ही नहीं हुई है अभी तो पत्र लिखे ज कोड की शक्ती पर कोई सवान ने उठा रहा है असल में सरकारों की इच्छा शक्ति हम समझे की कोशिश कर रहे हैं लेकिन सर मसले की सुनवाई होने के लिए भी कह देना कि टाल देना तो वहां पर लगता है कि सरकारे संजीता है वो तो सुनवाई टालने की बात कर रहे हैं हार चीज के तीछे बहुत सारे इसर्फ होता है वही तो समझना चाहरा हूँ आपसे सर वही समझना चाहरा हूँ आपसे नहीं आप देखे कोड में और किये आप आने तीछे मुझे लगता है पूरे उमीद है कि इंप्लिमेंट हो गई है ठीक है राजेश जी क्या टाइम फ्र इंपोर्डेंट है और अबी हर स्टीट का टाइम दिया गया है और को भी कंसीडर करते हुए तमय गया है और दिसंबर एंड जो है यह करने के लिए सब इस को मैसिम ताइम जो मुझे जानकारी है वो दिसंबर है दिसंबर 2021 जी मैं यहां पर छोटा साइक अपना ही किसी स्टाफ नर्स का उसमें उसके साथ में गलत वैवार हुआ था जी के स्टाफ के द्वारा तो उसको लेके मैंने जब हाइपोर्ट के अंदर यह लगाई सिस्टीवी कैमड़ा इंदर आप सर्च करेंगे जिए उसके अंदर दो थाल तक यह चलती रही और इसके अंदर देली सरकार को जवाब देना पड़ा और उसी की वजए से हारे हॉस्पेडल के एंदर सिस्टीवी कैमरा इंस्टॉलेशन का काम किया गया तो जब आप किसी कीश के पीशे पढ़ जाते हैं तो आपको लगातार इसकी बनाया रखनी चाहिए तो जो भी इसके पीछे हैं पिटिजन्स के लिए 135 करोड देशवासियों के लिए ये बहुत बीटा एंदर आपको लगातार आवाज उठाने होगी और कहीं न कहीं से शुरुआत भी करनी होगी तभी तस्वीर बदलती हुए नजर आएगी बहुत शुक्रिया आप सभी का आपने समय निकाला चर्चा में जुड़े और अपना बहुमूली समय हमारी वीवर्स को समझाने में दिया तो इसी की साथ लोगतंत्र में आज बस इतना ही आप देखते रहे हैं नमस्कार